दोस्तों, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है और यहाँ हर धर्म, भाषा, संस्कृति को मानने वाले लोग एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं। लेकिन वक्त वक्त पर भारत के दो समुदाय आपस में लड़ते हुए नजर आ ही जाते हैं। उनके लड़ने का कारण कोई राजनीतिक मुद्दा या सामाजिक मुद्दा नहीं है, बल्कि एक धार्मिक मुद्दा है। मुद्दा मस्जिद और मंदिर बनाने का है। कौन सी जमीन पर किसकी मस्जिद बनेगी और किसका मंदिर, बस इसी में उलझा है एक साधारण सा भारतीय। इसी लड़ाई में शांति तो दूर दूर की बात है, बल्कि जिंदगी भी नहीं बच पाती। यह धार्मिक लड़ाई कब दंगे में बदल जाती है पता ही नहीं चलता। लेकिन एक मुस्लिम देश ने भारत के लोगों को आईना दिखाया है। एक मुस्लिम देश ने बता दिया है कि राजनीति किए बिना दूसरे धर्म को कैसे सम्मान दिया जाता है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कहां बना है भव्य मंदिर, कौन से मुस्लिम देश ने हिंदुओं के हितों के लिए कदम उठाया है। साथ ही आपको बताएंगे कि आखिर कैसे एक मुस्लिम देश में बना हिंदू मंदिर। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, एक मुस्लिम देश में भव्य हिंदू मंदिर बनकर तैयार हो गया है। मुस्लिम देश में रहने वाले हिंदू परिवारों के लिए वहां की सरकार ने एक बेशकीमती तोहफा दिया है। सोचिए जरा, एक मुस्लिम देश में मंदिर बनाने पर किसी को कोई आपत्ति नहीं होती है, लेकिन वहीं अगर भारत में मंदिर बनाने या मस्जिद बनाने की बात आती है तो देश का माहौल खराब हो जाता है। मानो हम किसी धर्मनिरपेक्ष देश में नहीं बल्कि किसी तानाशाही राज्य में रह रहे हैं। खैर, इस वीडियो में हम राजनीति की बात नहीं करेंगे, सिर्फ धर्म की बात होगी। दोस्तों, जब राजनीति को धर्म से दूर कर दिया जाता है तो दुनिया के हर धर्म की असल खूबसूरती निखर कर आती है और कोई भी धर्म इंसानियत से बढ़कर नहीं होता। एक ऐसे एक दूसरे के धर्म को मान्यता और इज्जत और प्यार देते हुए ही कोई भी इंसान अपनी तरक्की के बारे में सोच सकता है। लेकिन राजनीति इंसान की वो सद्बुद्धि छीन लेती है। किसी भी देश में रहने वाले लोग फिर वही चाहे किसी भी धर्म के हों या उन्हें अपने धर्म को मानने और अपने संस्कृति को जीने का अधिकार मिलना बहुत जरूरी है। दुनिया में सिर्फ भारत ही एक ऐसा देश है जहां कई धर्म के लोग रहते हैं और हर धर्म में लोग अपनी मान्यताओं और संस्कृति को खुलकर मानते हैं। लेकिन भारत से बाहर रहने वाले हिंदू धर्म के लोग को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अपने धर्म को खुलकर मानने और अपनी संस्कृतियों को जीने का उन्हें बहुत ही कम अवसर मिलता है। लेकिन धीरे-धीरे दुनिया में बदलाव आ रहा है। भारत की स्थिति अब विदेशी जमीन पर मजबूत हो रही है और भारतीय हिंदू को उनके धार्मिक अधिकार दिए जा रहे हैं। हाल ही में आपने न्यूज में सुना होगा कि न्यूयॉर्क में अब दीपावली पर स्कूलों में होली डे मनाया जाएगा। इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था, लेकिन अब अमेरिका जैसे महाशक्ति के देश न्यूयॉर्क में भारतीय हिंदुओं को दिवाली पर हॉलीडे दी जाएगी, जो कि एक बहुत बड़ी कामयाबी है।
दोस्तों, सिर्फ न्यूयॉर्क ही नहीं बल्कि मुस्लिम देशों में भी भारतीय हिंदुओं की भावनाओं का और उनके धार्मिक अधिकारों का ख्याल रखा जा रहा है। चलिए दोस्तों, मुद्दे पर आते हैं। आपको बताते हैं कि आखिर वो कौन सा देश है जिसने हिंदू मंदिर का निर्माण कराया। दोस्तों, वह देश कोई और नहीं बल्कि संयुक्त अरब अमीरात का दुनिया भर में सबसे पॉपुलर देश दुबई है, जिसमें हिंदू मंदिर बनकर तैयार हो गया है। ये अरब सरकार का हिंदुओं के लिए सबसे नायाब तोहफा है। चलिए आपको सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं कि आखिर कब और कैसे दुबई में बनकर तैयार हुआ भव्य हिंदू मंदिर। दोस्तों, जिस वक्त दुनिया भर में कोरोना की महामारी से हाहाकार मचा हुआ था, उस वक्त दुबई में भव्य हिंदू मंदिर की नींव रखी गई थी। साल 2020 में इस भव्य मंदिर को बनाने का काम शुरू किया गया था और साल 2023 में यह भव्य मंदिर बनकर तैयार हो चुका है। मंदिर में सोलह देवी देवताओं की मूर्तियों को स्थापित किया गया है। इस मंदिर को मुख्य रूप से भगवान शिव और कृष्ण जी को समर्पित किया गया है। इस मंदिर को दुबई के जबेल अली इलाके में बनाया गया है और पिछले साल 1 सितंबर 2022 को इसका उद्घाटन किया गया था। सत्तर हजार स्क्वायर फुट क्षेत्रफल में बने इस मंदिर में हिंदू धर्म के लोगों की आस्थाओं का खास ख्याल भी रखा गया है। मंदिर को बनाने में इस्तेमाल किए गए खास किस्म के पत्थर भारत से लाए गए थे। भारत के राजस्थान में पत्थरों को तराशने का काम शुरू हुआ था साल 2020 में और तीन साल की कड़ी मेहनत और पैंसठ सालों के लंबे इंतजार के बाद आखिरकार दुबई में मंदिर बन चुका है। खास बात यह है कि इस मंदिर का उद्घाटन एक मुसलमान ने किया था। दुबई के मिनिस्टर शेख नाहयान बिन मुबारक अल नाहयान ने इस मंदिर का उद्घाटन किया। इस मंदिर का नाम दुबई हिंदू टेम्पल रखा गया है। दुबई में बने इस नए मंदिर को बनाने के लिए पैंसठ सालों का लंबा इंतजार करना पड़ा था और आखिरकार इंतजार खत्म हो ही गया। मंदिर के ट्रस्टी राजू श्रॉफ हैं, जो अन्य हिंदुओं के साथ मिलकर मंदिर की देखभाल और मंदिर की जरूरतों का ख्याल रखते हैं। मंदिर में कुल सोलह कमरे हैं, जहां अलग-अलग देवी देवताओं की पूजन करने के लिए जगह भी दी गई है। सोलह अलग-अलग देवी देवताओं की ये मूर्तियां मंडला डिजाइन से प्रेरित होकर बनाई गई हैं। इसके अलावा इस मंदिर में हिंदू ग्रंथ पढ़ने के लिए एक लाइब्रेरी और इस मंदिर में एंट्री लेने के लिए पहले से ही मंदिर की वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। आपको बता दें कि मंदिर के भव्य डिजाइन में अरबी और हिंदू संस्कृति की छाप दिखाई देती है। इस मंदिर में हर रोज हजार से बारह सौ लोगों के आने की व्यवस्था भी की गई है। ये मंदिर हर रोज साढ़े छह बजे से रात आठ बजे तक खुलता रहता है। और आपको बता दें कि इस मंदिर में एक बड़ा थ्री डी प्रिंट गुलाबी रंग का कमल भी स्थापित है, जो मंदिर के केंद्रीय गुंबद में सजाया गया है। दुबई के जबेल अली गांव में ये मंदिर पूजा घर के नाम से मशहूर है। मंदिर के अंदर एक चर्च और गुरुद्वारा भी बना हुआ है। असल में यह मंदिर दुबई में सभी धर्मों के आपसी सहयोग और प्यार को दिखाता है। मंदिर का डिजाइन तैयार करने वाले आर्किटेक्चर कंसल्टेंट सुभाष बोईते के 45 साल के अनुभव से ये हिंदू मंदिर भव्य बन पाया है। देवी देवताओं की मूर्तियां भारत से ले जाई गई थीं मंदिर में हिंदुओं के लिए करने के लिए भी अलग जगह बनाई गई है। इस भव्य मंदिर में 4000 वर्ग फुट का एक बैंक्वेट हॉल, एक मल्टीपर्पज रूम और एक इंटेलेक्चुअल रूम भी बनाए गए हैं, जो कि इस मंदिर के ग्राउंड फ्लोर पर हैं। आपको बता दें कि इस मंदिर को बनाने में 900 करोड़ रुपए का लागत आया है। इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि यह मंदिर हर धर्म के लिए खुला है और इस मंदिर में आने वाले किसी भी भक्त के बीच किसी भी तरह का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। हिंदू समुदाय के नेता और रीगल ग्रुप ऑफ कंपनीज के सीईओ और मंदिर के ट्रस्ट राजू श्रॉफ ने दुबई की सरकार के सहयोग से इस मंदिर को बनाने में कामयाबी पाई है। आपको बता दें कि राजू श्रॉफ ने दुबई की सरकार की तारीफें करते हुए उनके सहयोग को अहम बताया और ये मंदिर असल में दुबई के जेबेल इलाके में बने गुरु गोविंद सिंह गुरुद्वारे का विस्तार रूप है। दोस्तों, दुबई में बने इस हिंदू मंदिर की दुनिया भर में चर्चा हो रही है और लोग सऊदी सरकार के इस कदम की तारीफ भी कर रहे हैं। वैसे किसी मुसलमान देश में किसी हिंदू मंदिर का बनना वाकई में काबिल तारीफ है, लेकिन दुनिया को भले ही इस भव्य मंदिर के निर्माण से अचंभा हो रहा हो, मगर ये दुबई में बनने वाला कोई पहला मंदिर नहीं है, बल्कि इससे पहले भी एक मंदिर बन चुका है जो अबू धाबी में है, मगर वह मंदिर उन्नीस सौ अंठावन में बना था। उस वक्त दुबई में हिंदुओं की संख्या 6000 थी और तब तकरीबन 33 लाख हिंदू लोग दुबई में रहते थे और उसे अपना दूसरा घर कहते थे। अपने देश के सभी नागरिकों को एक ऐसा अधिकार देने की अपनी इस कोशिश में दुबई सरकार ने हिंदुओं को उनकी धार्मिक आज़ादी का तोहफा दिया है। अब देखना होगा कि दुबई के इस कदम से दुनिया की राजनीति पर क्या असर पड़ेगा। आपकी दुबई भव्य मंदिर के बारे में क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस तरह की रोचक जानकारी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Bye bye.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।